इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 9 नवंबर 2030 विश्वास की घोषणा मैं घोषणा करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोषणा करता हूँ अब प्रत्याशित आशिरवाद यहां और अब मेरे रास्ते में है मैं केवल इसे परियाप्त से अधिक होने से आगे बढ़ता हूँ इश्वान ने मेरे लिए अलोकिक द्वार खोल दिये हैं उन्होंने उचित व्यक्तियों से मेरे बारे में बात की है मैं इफीसियो तीन बीस को अपने जीवन के पक्ष में और रधी से अधिक भहतायत से उपर और उपर से देखता हूँ यह मेरी घोषणा है दिव्य स्वास्ति की स्वीक्रोकति मैं अपने मन और जीव को विश्वास से भरी स्वीक्रोकति के साथ वश में करके साहस पूर्वक मसीह में अपने दिव्य अधिकारों का प्रियोक करता हूँ मुझ पर कोई विपत्ती नहीं आती किसी भी तरह से मुझे कोई नुकसान नहीं पहुचाता क्योंकि सर्व शक्ति मान प्रभू मेरी रक्षा, गड़ और मेरा शरण स्थान है इश्वर की महिमा हूँ मेरे पास वह होगा जो मैं कहूँगा येशु के नाम में योहन 14.13 मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ मैं इश्वर और मानवजाती का कृपापात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ, नकी जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभू के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और भड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूँगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो येशु के नाम में सम्रिद होता है चीजें हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीह येशु में हर अध्यात्मिक आशिरवाद का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु की नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त हो मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनुभाव से बात करता हूँ परिपूर्ण बनो, मसीह के मनुभाव की तरह, और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से सरेंखित होने की आज्या देता हूँ मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामान्य वेंडिलेशन और परफ्यूजन अनपाद बनाए रखने की बात करता हूँ मैं अपनी किडनी, लिवर और अगनाशे को पूनता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्या, जोड और कातिलेद सरेंखित, मजबूत और ड्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष्ट रूप से कार्य करते है मेरी आखें इसपष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजात शिशु और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों की रूप कस गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां व्रधी के आवेशक्ता होती है मेरे सभी हार्मोन्स और नियूरोकेमिकल ट्रांस्मिटर्स एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जर्स्य में है और अपने कारियों को सामान्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खादे पतार्थों को पचाने, अवशोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चया पचे अपशिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शिठिलता, गपशप, आलस, स्यादिक नीन, सुस्ती और वाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराप, निकोटिन, ड्रग्स, द्वीघातमान, अत्यरिक भोग को कैद करता हूँ और मसीह की आग्याकारिता में लेता हूँ जैसे येशू, वैसा ही मैं ईश्वन ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे निये जीवन और चंगाई है इस दिये खाद्यपदार्थों, धूल, जानवरों, आदी, अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है ईश्वन ने मुझे इन सारी चीज़ों पर अधिकार दिया है मेरा पुरुष प्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गती शीरता वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा महिला प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है और जन्म तक भून की रक्षा और कोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशिका उनता में कार्य करता है जिसके लिए ईश्वने से कार्य करने के निये बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येशु के नाम पे मना करता हूँ, آमेन मेरा संपून मानव शरीर रचना विग्यान जया पजय और शरीर क्रिया विग्यान मसीह येशु में परिपूर्ण है, महिमा, हालेलुया, आमेन पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ. पुत्र ईश्वर मुझे पता है मैं जानता हूँ. पवित्र आत्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ कि मैं जानता हूँ. शलो.